मैं रिकॉर्डिंग भी लगा देता हूँ, यूट्यूब वाले बच्चों के लिए भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। बच्चे पूछ रहे हैं सर कंप्लीट थ्योरी कब कवर होगी? ऑलरेडी ये सारी थ्योरी मैंने डाली हुई है, लेकिन मैं अभी थ्योरी अभी स्टार्ट करूंगा, डोंट वरी अबाउट इट, अभी स्टार्ट करूंगा और मुझे ज़्यादा समय नहीं लगना सारे थ्योरी को करवाने में, क्योंकि थ्योरी कराना ईजी है, बस मैं उसके बैकग्राउंड बताता जाऊंगा, ठीक है ना। चलिए अभी जो मैंने डिस्कस किया था bcom प्रोग्राम का पूरा पूरा कर लिया है। तो पहली बात, जो बच्चे हैं कई बार प्रोग्राम वाले ये सोचते हैं कि यार मुझे ऑनर्स वाले का क्यों देखूं मैं, और ऑनर्स वाले स्टूडेंट सोचते हैं यार मैं प्रोग्राम वाले का क्यों देखूं, मेरा तो ऑनर्स है। लेकिन ऐसा नहीं है, कई बार ऐसा होता है कि ऑनर्स में प्रोग्राम के क्वेश्चंस उठ के आ जाते हैं लास्ट ईयर के, और प्रोग्राम में ऑनर्स के आ जाते हैं, कई बार ऐसा हुआ है, ठीक है ना। तो चलिए अब मैं अगला जो दिखाने वाला हूं आपको पेपर, दैट इज मैं ऑनर्स का दिखाऊंगा आपको। ये हमारे पास bcom ऑनर्स रेगुलर का है, इसमें थोड़े से दोनों हैं, अलग-अलग हुआ था इनका, रेगुलर का अलग और ऑनर्स, दो पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे, तो आप लकली आपको थोड़ा अच्छे से और क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। ओहो, चलिए मैं थोड़ा बड़ा साइज करके लेके चलता हूँ। अगेन देखिए सारी चीजें वही हैं, क्या-क्या चीजें वही है सर, कि सर हमारा जो पेपर है वो 90 मार्क्स का है और साथ के साथ हमें सारे क्वेश्चंस। देखिए ए पार्ट कहता है अटेम्प्ट एनी सिक्स, कोई भी सिक्स करिए ऑफ द फॉलोइंग आर, यानी डेढ़ नंबर का एक है। सर क्या है इसमें, स्टेटमेंट ट्रू एंड फॉल्स। तो अगेन एक आइडिया लग गया आपको कि सर जो पहला क्वेश्चन बन रहा है ना, जो फर्स्ट क्वेश्चन बन रहा है वो that is true and false का ही बन रहा है। अब सर ये ट्रू है या फॉल्स है इस पे नहीं जाऊंगा, आंसर आपको गिवन है, मैं इसके ऊपर बिल्कुल नहीं जाऊंगा कि ये चीजें ट्रू था सर, ये चीजें फॉल्स था, आंसर गिवन है। मैं अभी पैटर्न समझा रहा हूं सिर्फ आपको। इसके बी पार्ट में अब आ गया प्रायर पीरियड आइटम। अब मैं ये बताना चाहूंगा सर, चलिए हाँ ये क्वेश्चंस भी तो डिस्कस करना था कि आया कहां से है, तो थ्योरी उसी के हिसाब से रहेगा ना। कहता है accounting perform only function maintain the systematic accounting records. ठीक है सर, ये थ्योरी का पार्ट है पार्ट वन का। एक्सपेंस इनकर कीप आपका machine working condition capital expenditure, ये भी थ्योरी का पार्ट है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है। कहता है expense incur to keep the machine in working condition capital expenditure, वैसे तो फॉल्स है लेकिन ये भी थ्योरी का पार्ट है। An expenditure intended to benefit current period is revenue expenditure, true है, और ये भी क्या उसी का थ्योरी का पार्ट है। एक्रूअल बेसिस और रेवेन्यू बेसिस अकाउंटिंग, ये भी थ्योरी का पार्ट है सर। कौन से यूनिट नंबर वन का ही पार्ट है, ठीक है। All enterprises are required to apply Ind AS, ये भी थ्योरी का पार्ट है, वैसे तो गलत है ये, इंड एएस सिर्फ कॉर्पोरेट के ऊपर अप्लाई हो रहा है तो गलत है, लेकिन आ, ये भी थ्योरी का पार्ट ही है यूनिट वन का। गोइंग कंसर्न ये भी यूनिट पार्ट का वन का है। अब आ जाइए सर प्रायर पीरियड आइटम, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से पूछ लिया गया मिनी, और ये वैसे प्रायर पीरियड आइटम ये सिर्फ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, मनी मेजरमेंट और ये सारी चीजें हैं। तो ये साढ़े चार नंबर के दो क्वेश्चंस, कोई भी दो करें तो अच्छी बात यहाँ पे है। Event occurring after balance sheet date, आपका as per A S ten, Ind A S ten. तो ये ए एस फोर यानी ये भी, तो यहाँ पे देखें थोड़ा सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का भी दबदबा आ रहा है, भले ही ऑनर्स का है, प्रोग्राम में भी आ सकता है। तो हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स कौन-कौन से, हम सारी चीजें क्लियर करने वाले हैं आज और संडे मैं आपके साथ हूँ, तो उन सभी चीजों को क्लियर करेंगे। चलिए सर अब आगे हम थोड़ा और पैटर्न को समझने की कोशिश करें। दूसरा क्वेश्चन अगेन जो आया, ये ऑनर्स का पेपर है लेकिन पैटर्न देखिएगा। दूसरा क्वेश्चन मैं ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं ना इसको ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। आपको दोनों कंपैरिजन करके दिखा दूंगा मैं। इसको थोड़ा छोटा करके साइड में कर लेते हैं, मैं दोनों कंपैरिजन करके दिखा दूंगा सो that आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए अब जो मैं पेपर डिस्कस करूंगा sir that is B com honours का डिस्कस कर रहा हूं, वो भी रेगुलर का। तो सर इस पेपर में हमने क्या देखा और क्या पाया कि जो पहला क्वेश्चन है वन, वो थ्योरी का रहा, जिसके अंदर ए पार्ट तो आ गया आपका true false and false, and B part आ गया हमारा कुछ थ्योरी, ठीक है, जो पूरे 18 नंबर का, 18 नंबर का ही आएगा। सेकंड पार्ट अगेन यूनिट टू से पूछा गया, जैसे कि पहले था यूनिट नंबर टू से था। और आप बहुत लकली हो कि आठ तारीख को जिनका पेपर है वो नौ का कुछ ना कुछ उससे आइडिया ले लेंगे, ठीक है। चलिए सर अब इसके अंदर भी सर अठारह नंबर का होगा, तो ए पार्ट आपका ये आ गया, इसका बी पार्ट पे फोकस करते हैं। बी पार्ट कहता है इन्वेंट्री वाला आ गया पार्ट। एक बच्चे ने शायद मेरे से क्वेश्चन भी पूछा था, मैंने ध्यान दिया नहीं दिया। कहता है limited given the following detail year find out the आपका वैल्यू क्लोजिंग इन्वेंट्री के क्लोजिंग इन्वेंट्री को किस तरीके से हम करेंगे, रियलाइजेबल एक्सपेंस दे रखा है ये, तो फाइंड करने के लिए है। तो ये ए एस टू से जनरली लिया गया है, ठीक है। तो मैं इस क्वेश्चन को करा दूंगा, न्यू क्वेश्चन लग रहा है, कुछ बच्चों के डाउट है तो मैं करा दूंगा। तो बारह और छह अठारह नंबर का हो जाता है ये क्वेश्चन। इसके और में देखें जरा भाई साहब क्या आया, और में अगेन आया explain the in the brief of the following meaning of property plant and equipment, यानी वही है, और आपका ए एस ट्वेंटी सिक्स और आपका साथ के साथ ए एस टू। तो आप देखेंगे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी पूछे जा रहे हैं, तो जो थ्योरी पे फोकस करना है मैं वही इंपॉर्टेंट थ्योरी बताऊंगा जो कि एग्जाम में बार-बार पूछा जा रहा है और पूछे जाएंगे। मैं यूनिट के सारे के सारे थ्योरी आपको बता दूंगा, इसके अंदर ये है लेकिन इसमें से इंपॉर्टेंट है जब हम स्टार्ट करें, करेक्ट। आगे क्या कहता है आपका लीज, देखो HP leading the distribution petrol है, ये क्वेश्चन हमारा बी पार्ट है। देखिए इसका ए पार्ट ये आ गया और बी पार्ट में ये आ गया, that is petrol taken month lease पे कहता है, सेल्स इन्वेंट्री दे दिया, जून का दे दिया। अगेन कहता है कि आपका क्लोजिंग इन्वेंट्री निकालना है, अमाउंट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालना है, profit and loss for the month. तो ये किसका है सर? पहला पार्ट प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, और ये आप ये मत समझिएगा यहाँ पे वर्ड अगर आ गया लीज वर्ड देखा था मैंने, तो ये भी हमारा ए एस टू का ही पार्ट है, मैं समझा दूंगा, इसके कुछ क्वेश्चंस भी कर लेंगे। तो फाइनली अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर टू यूनिट इसमें से आया, यानी एक आया सर डेप्रीशिएशन और एक आया इन्वेंट्री, और उसके और में भी यही पैटर्न है। देखो क्वेश्चन टफ और आसान हो सकते हैं, लेकिन पहले हमें पैटर्न समझना होगा, तभी तो हम टफ और आसान को जजमेंट करेंगे। पहला क्वेश्चन थ्योरी, दूसरा क्वेश्चन में थोड़े कहीं थ्योरी प्रैक्टिकल, यानी मैं अगर दूसरे क्वेश्चन की बात करूं कि अगर आपने फुल्ली प्रैक्टिकल भी करा हुआ है तो ऐसे सिचुएशन के अंदर क्या होगा कि आप प्रैक्टिकल वाला पोर्शन अटेम्प्ट कर सकते हो। अगर आपका प्रैक्टिकल बहुत स्ट्रांग है तो ये पार्ट तो कर ही सकते हो, बी पार्ट में थ्योरी है ना। तो बच्चों का कहना है सर थ्योरी बहुत सारा पेपर में आया है, तो भैया उसके ऑप्शन में आपको प्रैक्टिकल मिल रहा है, ये बात भी ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री किसका आएगा सर? क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए आपका आ गया क्लब, यानी सर एनपीओ का आ गया यूनिट नंबर थ्री। ये कितने नंबर का आया सर? ये छह नंबर का आ गया। इसके साथ फिर से आ गया, ये दो तीन पार्ट में है, ए पार्ट हमारा आ गया, ये आपको प्रिपेयर करना है restaurant trading and profit and loss account, income and expenditure, जो भी आपका बनता है वो बनाना है। बी पार्ट अगेन एनपीओ का आ गया, बी पार्ट अगेन एनपीओ का आ गया हमारा। इसके बाद सी पार्ट देखा जाए तो अगेन सब्सक्रिप्शन, यानी छह छह नंबर के तीन पार्ट दे दिए। और मेरा मानना है जब छह छह नंबर का तीन पार्ट आता है तो पेपर ये आसान बन जाता है क्वेश्चन हमारा, ठीक है। अब मजे की बात देखो यहाँ पे, अगर मैं ये तीनों दिखा दूं, इसके और में भी चलेंगे, क्वेश्चन तो देख लिया, एनपीओ आ गया, और में अगेन आ गया हमारा किसका सर, ये trading and profit and loss का क्वेश्चन पूछा गया। इसके अंदर ऑनर्स में था तो थोड़ा सा जीएसटी वगैरह इसके अंदर लगा दिया गया है। तो यूनिट नंबर थ्री एक बात क्लियर हो गया सर। जो तीसरा क्वेश्चन आएगा that is आपका आएगा यूनिट नंबर थ्री से, और एनपीओ और फाइनल अकाउंट में चॉइस रहेगा। तो मैं हर किसी को सजेस्ट करूंगा कि सर आप फाइनल अकाउंट बहुत अच्छे से करिए। उसके पीछे रीजन है कि इस ये आपको अच्छे से बहुत पहले से करते आए हो। एनपीओ आप ओवरव्यू लेके जाइए पेपर में, ठीक है ना। तो देखो तीनों का तीनों आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन बन गया। आगे चलते हैं सर, इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन किसका था, पहले ब्रांच का था। अगेन यहाँ पे भी देखिएगा किसका क्वेश्चन आया, फोर्थ ब्रांच का क्वेश्चन आ गया। और मैं जानता हूं कि इसके और में भी जो होना चाहिए वो ब्रांच ही होना चाहिए, जैसे कि हमने पैटर्न देखा। इसके और में भी आप जब देखोगे तो आपको क्या मिलेगा मुझे भी नहीं पता, मैं पेपर देखो, इसके और में भी क्या है हमारा ब्रांच अकाउंट ही है। यानी जो यूनिट नंबर फोर है, बहुत सिंपल सी बात है, जो सर यूनिट नंबर फोर है ना, यूनिट नंबर फोर को दो क्वेश्चंस बन रहे हैं यहाँ से, एक तो ब्रांच बन रहा है हमारा और उसके और में भी क्या बनने वाला है सर, ब्रांच बनने वाला है। इसके अंदर एक थ्योरी है कंप्यूटर वाला, तो कंप्यूटर वाला थ्योरी देखो बहुत नॉमिनल सा पूछा गया, पता ही नहीं चला कहाँ आया पेपर में, तो ना के बराबर। I don't know ऐसा क्यों कर रहे हैं, वो यूनिट का पार्ट डाला हुआ है लेकिन फिर भी नहीं पूछ रहे उसमें से, तो काफी बच्चे उसको लेकर भी परेशान है। मेरे ख्याल ना वो प्रैक्टिकल असाइनमेंट वगैरह के लिए डाला हुआ है वो सिर्फ।
बाकी वैसे नहीं है। अब इसके देखिए पांचवें क्वेश्चंस में आ जाते हैं, क्वेश्चन तो पांच ही आएंगे। किसका क्वेश्चन आ गया, cloth department, readymade department, departmental का क्वेश्चन आ गया। और इसमें किसका बाद ए पार्ट आ गया और बी पार्ट देख लेते हैं, ये आ गया डिपार्टमेंटल का कितने, अठारह नंबर का क्वेश्चन देखो एक डिपार्टमेंटल का उठा के दे दिया। तो ऐसा क्वेश्चन हमने किया भी है क्लॉथ डिपार्टमेंट वाला, ठीक है ना। तो पूरा अठारह नंबर का ये दे दिया। इसके और में देख लेते हैं क्या आ गया। इसके और में आ गया कि बी एंड पी लिमिटेड है, avail N and league condition lease terms under, इसमें से बताइए कि कौन से लीज है, ये ऑपरेटिंग लीज है, फाइनेंसिंग लीज, तो एक तो लीज का आ गया इसके, ठीक है, छह नंबर का। बी पार्ट में आ गया ऑपरेटिंग लीज और फाइनेंसिंग लीज। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऑपरेटिंग लीज और फाइनेंसिंग लीज क्या होता है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। इसके बाद देखा जाए तो अन एंड फाइनेंस लीज, तो ये था हमारा किसका पेपर सर, ये पूरा का पूरा पेपर आपने रेगुलर का देखा अभी। क्या हो गया भाई, अच्छा ये जो पूरा पेपर देखा आपने, चलिए इसको बड़ा कर देते हैं। पूरा पेपर किसका देखा, ये रेगुलर का था, ठीक है। अब मैं sol वाले की बात करने वाला हूँ। किसकी बात करूंगा मैं अब, sol वाले स्टूडेंट की बात करूंगा। क्या वही एग्जाम पैटर्न रहा या कुछ चेंज हो गया, वो भी देखेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन आया, देखो अब फिर से अगेन देखो क्या कहता है, चार नंबर का question, a customer filed against the company advertisement tenth April को कीप the E S four के प्रोविजन वेदर अप्लाई, यानी accounting standard four event occurring after balance sheet date. समझाऊंगा मैं होता क्या है, लेकिन पैटर्न देखिए ये आया, यानी यूनिट नंबर ये जो है वन का ही पार्ट है। Again state the accounting principle reason following statement, दस नंबर का पूछा गया, advance receive from customer not record as a sales, जैसे कि रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन का है, hard work management not directly disclose asset side of the balance sheet. तो ये आपको क्या देना है, स्टेट द अकाउंटिंग प्रिंसिपल, कौन से अकाउंटिंग प्रिंसिपल फॉलो हो रहे हैं वो बताना है। तो दस चार चार ये अठारह नंबर का क्वेश्चंस बना। और पहले क्वेश्चंस के और में देखो कुछ देखने को मिल नहीं रहा, जैसे कि यहाँ पे देखो revenue recognition, money measurement, prudence, ये सारी चीजें लिखा हुआ है, मैं आंसर की तरफ नहीं जाऊंगा अभी, ठीक है। अब आ जाते हैं sir C part, B part था ना हमारा, आ, क्या था B part, and C part में क्या था, कहाँ गया सर सी पार्ट, ये रहा सी पार्ट, ठीक है। फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन, किस कौन सा फंडामेंटल, ए एस वन के ऊपर थ्योरी आ गया। तो देखिए ए एस का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले हो रहा है थ्योरी में, तो अगर आपको थ्योरी जानना है तो सभी के सभी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको आना बहुत जरूरी है, स्पेशली bcom ऑनर्स वाले बच्चों के लिए। प्रोग्राम में भी आ सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है।
चलिए सर सी पार्ट आ गया, अब आ जाते हैं हम बी पार्ट भी देख लिया हमने, इसके और में भी क्वेश्चंस आए। हाँ यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में एसओएल में और में आया ए एस फाइव आ गया एक, तो difference between the A S five and A S eight, three difference, और इंड ए एस क्या है वो चीजें भी देखना है। Write short note of the following extraordinary item क्या होता है, कंटिजेंट लाइबिलिटी क्या होता है, मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट क्या होता है। तो बड़ी अच्छी बात है एसओएल के अंदर ऑप्शन दिया गया, ठीक है। इसके बाद एक और हमें छोटा सा क्वेश्चन दे दिया गया जीएसटी के ऊपर और बोला गया है इसको कि above the transaction set off करके दिखाना है। तो ये हमने बहुत सारे क्वेश्चन में सेट ऑफ वाली चीजें सीखी है। लास्ट से लास्ट क्लास वीडियो में देखोगे तो C G S T, S G S T करके कैसे सेट ऑफ किया जाता है मैंने पूरा डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, एक घंटे तक वही चला था। तो ये फाइनल अकाउंट या जीएसटी का चैप्टर है, डिफरेंस बिटवीन द आपको वो आंसर्स मिलने लग गए यहाँ पे क्या क्या डिफरेंस है, ठीक है ना। इसके बाद आपका आ गया बी पार्ट में आ, कुछ जनरल एंट्री भी है, परचेज जीएसटी वाली जो बात कर रहे थे, हालाँकि जनरल एंट्री नहीं देना। दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं सर। दूसरा क्वेश्चन अगेन किसमें से आ गया सर, पर A S ten accounting standard ten, थोड़ा थोड़ा थ्योरी है, machine purchase together with the spare parts, the price of the machinery डेढ़ लाख, मेजर स्पेयर पार्ट्स दो lakh, which can be use for the this machinery as per accounting standard ten, A S ten revise, what the cost of machinery, state whether reason. आपको रीजन देना है, स्टेट विद रीजन, और रीजन के साथ बताना है पांच का। दस नंबर का एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो होता है कि कंपनी ने मशीनरी खरीदा रिसर्च के लिए, तो इसके ऊपर से कुछ क्वेश्चंस बताना था, ए पार्ट बी पार्ट, और यहाँ पे अगला आ गया हमारा क्या sir, C part, give any three difference between the A S two and A S two. तो आप देखेंगे जो दूसरा क्वेश्चन बन रहा है वो ए एस टेन और ए एस टू में से बन रहा है, ठीक है ना। आगे आ जाइए सर, इसके और में क्या दिया, ऐसा नहीं आप बच्चे सोचेंगे सर इसमें से तो कुछ है नहीं तो बच जाएंगे आप। और में देखिए पूरा एक मशीनरी अकाउंट का क्वेश्चन आ गया, यानी अगर आपने मशीनरी अकाउंट कर रखा है तो आप तो बचना पक्का है, एक क्वेश्चन तो आपको आएगा। तो एक मशीनरी अकाउंट आ गया और एक देखेंगे उसके ऑप्शन में थ्योरी या फिर लीफो फीफो आ गया, रॉ मटेरियल परचेज इतने केजी का या फिर मटेरियल के ऊपर आ गया, ठीक है ना। तो दो पार्ट्स बन गए यहाँ पे पूरा पूरा। थोड़ी क्लास लंबी जरूर हो रही है लेकिन अब तीसरा क्वेश्चन किसका आएगा सर, तीसरा क्वेश्चन किसका आएगा, ये आ गया तीसरा, ट्रायल बैलेंस दे दिया आपको और ट्रायल बैलेंस में ये पूरा का पूरा एक फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन आ गया, जो मैं बोल रहा हूं अगेन कि आपने नहीं छोड़ना, करके जाना है। अठारह नंबर का क्वेश्चन आएगा। इसके और में अगेन किसका आ गया सर, इनकम एंड एक्सपेंडिचर आ गया। तो पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन आपको डिसाइडेड हो जाना चाहिए कि पेपर में इस टाइप से पैटर्न चल रहा है अभी फिलहाल एक पेपर का। आपके पेपर में थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, लेकिन बहुत आप ऐसा सोचोगे कंप्लीटली चेंज हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। तो चलिए कहता है Kanpur head office supply the goods. अब यहाँ पे अगेन देखेंगे तो आपका जो चौथा क्वेश्चन बना फिर से ब्रांच का बना, और इसके और में भी अभी तक हम देखते आए हैं कि जो क्वेश्चंस आया है इसके और में वो भी हमारा किसका आया है, ब्रांच का ही आया है। अगेन मैं बीच में डिस्टर्ब नहीं करना चाहता, मैं पैटर्न मैंने समझा दिया है, तो लास्ट ईयर का पेपर जरूर करके जाएं बच्चे। और उससे पहले के जितने भी पेपर आपको टेन ईयर वगैरह में दिख रहे हैं तो वो सिर्फ क्वेश्चंस करिए, आप ऐसा बिल्कुल भी प्रिडिक्ट मत करिएगा कि वैसा पेपर आएगा, क्योंकि अभी तक आपका एनईपी में सिर्फ एक ही पेपर हुआ है, तो ये फाइनल पेपर आपका जो आया हुआ है उससे पहले सीबीसीएस वालों के पेपर्स हैं, लेकिन ऐसा नहीं है उसको छोड़ के जाना है, उसमें से सिर्फ क्वेश्चंस करना। और ये मत समझना सर पहले इसमें तो ये थ्योरी आया हमारे में आएगा ही नहीं आएगा, वो चीजें मत समझिएगा आप, ठीक है। अगेन इसमें डिपार्टमेंटल ए बी सी आ गया, ये भी अगेन बुक का ही थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन है। और ऑनर्स का पेपर देखोगे कंपेरेटिवली थोड़ा टफ है, लेकिन हाँ ठीक है, ओके, आप इसे पढ़ के जरूर जाएं। बैलेंस शीट वाला क्वेश्चन एक आ गया। इसके और के अंदर ये पूरा अठारह नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। इसके और के अंदर देखा जाए तो लीज आ गया आपका, लीज के ऊपर सारी डेफिनेशंस आ गए और स्ट्रेट लाइन बेसिस सारी चीजें एक्सप्लेन करना, explains the treatment of operating lease, books of account, lessor and lessee, यानी लीज और डिपार्टमेंटल पांचवा क्वेश्चन आपका बन रहा है। चलिए सर पैरा थ्री जो भी है सॉल्यूशन तो सारा आपको गिवन है, तो मुझे ज्यादा इसमें एक्सप्लेन नहीं करना। तो कंक्लूजनली आपको क्या समझ में आया सर? कंक्लूजनली आपको समझ में आया कि हमारे जो कुछ चीजें हैं जैसे कि, आ, पेपर के अंदर डिस्कशन है, मैं अब सिलेबस पे आ जाऊं, मैं अब आ जाता हूं आपके सिलेबस के ऊपर, जो डिजाइन है सिलेबस आपका, ठीक है ना, मैं उस सिलेबस पे भी आ जाता हूं, कहां से क्या पूछा जा रहा है, सिलेबस पे भी आ जाता हूं। ये देखिए जो आपका सिलेबस du ने बताया था वही है। कॉन्सेप्ट फ्रेमवर्क, देखिए कॉन्सेप्ट फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क का कॉन्सेप्ट पूरा थ्योरी है ये। आप देखेंगे बुक में बहुत बच्चों ने देखा होगा सर जर्नल तो आए नहीं, लेजर तो आए नहीं, कैश बुक तो आए नहीं, बहुत सारी चीजें नहीं आए, तो सिर्फ क्या-क्या पॉइंट्स आएंगे वो चीजें मैं बताऊंगा। इसके अंदर देखिए extra ordinary item prior period क्या होता है इस पे आ गया, या फिर आपका, अ, प्रिंसिपल आ गया जैसे जनरली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आ गया। ये सारे के सारे जो आ रहे थे ना पहले चैप्टर में से आ रहे थे। मैं अभी थ्योरी पे आऊंगा, पूरा का पूरा टेन ईयर में डाला हुआ है थ्योरी। अब कितने यूनिट थे सर? दूसरा यूनिट क्या है? Business income, property plant and valuation, दूसरा ये आ गया हमारा सर। तीसरा एस, और एक बात और कहूंगा, जो एसओएल की बुक है उसके अंदर फाइनल अकाउंट है ही नहीं, सिंगल एंट्री दिया हुआ है, तो सिंगल एंट्री सिलेबस का पार्ट नहीं है। एसओएल वालों से जो आपको बुक मिला है उसके अंदर थोड़ा एरर है तो उसको इग्नोर करके चलेंगे, उस पर बिल्कुल डिपेंडेंट नहीं रहना आपने। पांचवा unit I don't know computer accounting कह रखा है, तो मुझे कई बार ऐसा फील होता है कि इसके अंदर GST generation report, cash book वगैरह है, तो जीएसटी वगैरह यहीं से वो मान के चल रहे होंगे क्वेश्चन है। बाकी पांचवें यूनिट में से कोई खास क्वेश्चन आपका कंप्यूटर वाले में से नहीं आ रहा है, इससे पहले ही सारा का सारा कवर हो चुका है लगभग लगभग, ठीक है ना।
अब देखिए जो टेन ईयर जिन बच्चों ने लिया है, मैंने स्पेशली टेन ईयर के अंदर क्या किया डिजाइन, इसके अंदर अकाउंटिंग की थ्योरी डाली, अकाउंटिंग प्रोसेस डाला, जैसे जैसे जीएसटी डाला, अकाउंटिंग आपका accounting standard, A S four event occurring after balance sheet, accounting policies डाल दिए मैंने, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम। तो हर स्टैंडर्ड को मैंने सीक्वेंस में रखा। देखिए पहला जो अकाउंटिंग है ना आपका स्टैंडर्ड टू से स्टार्ट किया, फिर ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री है नहीं सिलेबस में, ए एस थ्री है नहीं, तो इसके बाद फोर लगाया, फिर फाइव लगाया, फिर आपका सिक्स है नहीं, सेवन नहीं है, एट नहीं है, नाइन है, टेन है, टेन के बाद इलेवन ट्वेल्व थर्टीन नहीं है, नाइनटीन है और ट्वेंटी नाइन है। तो जैसे जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है ये ज्यादा नहीं, एक एक डेढ़ डेढ़ पेज इसका है। तो अगर आप मुझसे पूछते हैं कि सर थ्योरी कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो मैं बोलूंगा जितने भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है स्पेशली bcom ऑनर्स वाले बच्चों के लिए तो काफी इंपॉर्टेंट है। और बाकी थ्योरी कैसे करना है उस पर भी अभी हम डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। सर फाइनल अकाउंट में टाइम कर लो, अब टाइम कम है। एनपीओ देखिए मैंने आपको पूरा पेपर बता दिया है, अब मेरे से कोई बच्चा, चलिए अब मैं एक और बता दूं कि सर इतने पेपर को डिस्कस करने के बाद मैं।